चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। आज का क्लास में जो हम लोग को टॉपिक देखना है वो टाइप्स ऑफ वेलोसिटी देखना है। सबसे पहला जो टाइप है वेलोसिटी का वो है यूनिफॉर्म वेलोसिटी। ठीक है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी कब उस वेलोसिटी को बोलते हैं जब किसी बॉडी का वेलोसिटी हमेशा सेम रहे। सेम यानी कि कांस्टेंट आप बोल सकते हो एक तरीके से, मतलब वेलोसिटी वेरी नहीं कर रही होगी। ठीक है, वेलोसिटी आपका क्या होगा, सेम होगा। अब इसका एग्जाम्पल क्या है, तो एग्जाम्पल है कि अगर कोई बॉडी, ठीक है, इक्वल डिस्प्लेसमेंट कवर करे इक्वल टाइम इंटरवल्स में, ठीक है, क्या बोलेंगे, if a body covers if a body covers equal displacements equal displacements displacement आपका बराबर होना चाहिए, in equal time intervals in equal time intervals, then the body is said to be in uniform velocity। मतलब तब बॉडी का जो वेलोसिटी होगा वो क्या होगा, यूनिफॉर्म होगा। मतलब अगर पाँच सेकंड में पाँच मीटर का डिस्प्लेसमेंट हुआ तो अगला पाँच सेकंड में भी पाँच मीटर का डिस्प्लेसमेंट होगा, फिर नेक्स्ट फाइव सेकंड में फाइव मीटर का डिस्प्लेसमेंट होगा। ठीक है, अलग अलग नहीं होना चाहिए। अलग अलग होने के केस में उसको हम लोग क्या बोलते हैं, नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी। दूसरा क्या कहलाएगा हमारा, तो दूसरा है नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी। अब नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी में क्या हो जाएगा, देखो नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी में क्या है कि हमारा जो बॉडी होगा वो अनइक्वल डिस्प्लेसमेंट कवर करेगा अनइक्वल टाइम इंटरवल्स में। ठीक है, if body covers, देखो सेम ही चीज होगा बस इक्वल की जगह अनइक्वल हो जाएगा, मतलब बराबर नहीं रहेगा। If a body covers unequal displacements in unequal time intervals, then the body is said to be in non-uniform velocity। इसका एग्जाम्पल क्या, तो मान लो कोई बॉडी का पूरा डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, जैसे पहला में क्या है कि पाँच मीटर उसने मूव किया, कितने सेकंड में, पाँच सेकंड में। तो अगला जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो कितना होगा, तीन मीटर होगा, कितना में, तीन सेकंड में या फिर सात सेकंड में। देखो टाइम इंटरवल भी अनइक्वल है, टाइम बराबर नहीं है, और जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस भी बराबर नहीं है। तो ऐसे केस में जो वेलोसिटी होगा उस वेलोसिटी को हम लोग क्या बोलेंगे, नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी। ठीक है, थर्ड टाइप पे आते हैं। थर्ड टाइप है हमारा एवरेज वेलोसिटी। एवरेज वेलोसिटी क्या होता है, देखो एवरेज स्पीड हमने पढ़ा था ना, एवरेज स्पीड में क्या पढ़ा था हम लोगों ने, एवरेज स्पीड में पढ़ा था हमने कि ratio of total distance by total time. तो बस यहाँ पे डिस्टेंस की जगह क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। ठीक है, डिस्टेंस की जगह पे क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट। क्या लिखेंगे, the ratio of total displacement by total time taken is known as average velocity, is known as average velocity। ठीक है, देखिए क्या है, मान लीजिए हम लोगों के पास यहाँ पे एक बॉडी ने मूव किया स्टार्टिंग में ए से बी, ठीक है, ए से बी मूव करने के ड्यूरेशन में उसका डिस्प्लेसमेंट are one है, टाइम कितना है टी वन। ठीक है, फिर बी से सी मूव किया तो बी से सी मूव करने में डिस्प्लेसमेंट are to, time कितना टी टू। ठीक है, इसी तरह कंटिन्यू होता गया, कंटिन्यू होते जाने के बाद लास्ट में इसने कितना मूव किया, तो लास्ट में इसने मूव किया आर एन और टाइम कितना लगा टी एन। ठीक है, तो जो नेट आपका क्या हो जाएगा, एवरेज वेलोसिटी। तो एवरेज वेलोसिटी में क्या बोलते हैं हम लोग, total displacement by total time. तो टोटल डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो एवरेज वेलोसिटी को हम लोग डिनोट करेंगे वी एवरेज से। ठीक है, तो वी एवरेज की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो वी एवरेज की वैल्यू हो जाएगी R one plus R two plus R three plus dot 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 कहाँ तक जाएगा, आर एन तक। और डिवाइड करेंगे किससे, तो डिवाइड करेंगे T one plus T two plus T three plus dot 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 T N तक। ये हो जाएगा किसका वैल्यू, तो ये हो जाएगा हमारा एवरेज वेलोसिटी का वैल्यू। ठीक है, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये, ये हम लोगों को याद रखना है। चौथा और फाइनल टाइप, ठीक है, चौथा टाइप में क्या हो जाएगा हम लोग का, तो फोर्थ टाइप है हमारा instantaneous velocity. Instantaneous velocity को हम लोग वी आई से डिनोट करते हैं। ठीक है, होता क्या है, the velocity of body, the velocity of body at any instant of its complete journey of its complete journey is known as instantaneous velocity। ठीक है, अब देखो instantaneous velocity और instantaneous speed usually same होता है। क्यों सेम होता है सो मैं बताता हूँ। ठीक है, क्या होता है कि एक सेकंड में बॉडी किसी एक डायरेक्शन में मूव कर सकता है ना, मतलब मान लो कि अगर अभी मैं समझ लो अभी दस बज रहा है, तो दस बजे के टाइम पे, ठीक है, दस बजे के टाइम पे कोई बस चल रहा है और वो बस जा रहा है अभी कोडरमा के टाइम, कोडरमा की तरफ, तो दस बजकर एक सेकंड में अभी तुरंत वो कोडरमा के साइड ही जा सकता है, वो वापस हजारीबाग के साइड मुड़ नहीं सकता। लेकिन अगर आप पांच सेकंड दस सेकंड के बाद उसको बोलोगे तो वो अपना डायरेक्शन चेंज कर सकता है। तो किसी छोटे टाइम इंटरवल पे उसका स्पीड का जो होता है वो और इंस्टेंटेनियस स्पीड और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी दोनों ही सेम होगा, क्योंकि दोनों का डायरेक्शन जो होता है वो हमेशा किसी एक पार्टिकुलर डायरेक्शन में होगा।
ठीक है, पार्टिकुलर डायरेक्शन में मतलब सेम डायरेक्शन होगा, इसी वजह से। क्या यहाँ तक क्लियर है सबको? स्वीटी आपको क्लियर नहीं है क्या? चलो ठीक है, तो अब हम लोग यहाँ पे हमने इसका टाइप देख लिया, अब हम लोग देखेंगे एक्सेलरेशन। ठीक है, अगला जो हमारा टॉपिक रहेगा वो क्या है, एक्सेलरेशन। कोई बताएगा एक्सेलरेशन क्या होता है? एनीवन? एक्सेलरेशन को हिंदी में हम लोग त्वरण बोलते हैं, याद रखो, याद है? बताइए। देखो एक्सेलरेशन जो होता है वो हमारा होता है change in velocity by time. ठीक है, याद करो वेग परिवर्तन के दर को क्या बोलते थे, त्वरण बोलते थे, है ना? नहीं, वेग यानी वेलोसिटी चेंज, वेलोसिटी में जो चेंज होता है, the rate of change of velocity, ठीक है, the rate of rate of change of velocity is the rate of change of velocity with respect to time, with respect to time is known as velocity. वेग परिवर्तन के दर को क्या कहते हैं? सॉरी वेलोसिटी लिख ले रहा हूं मैं। The rate of change of velocity with respect to time is known as acceleration, त्वरण कहते हैं। ठीक है, अब इसका क्या मतलब हुआ भाई, चलो समझते हैं इसका मतलब। ठीक है, देखो सबसे पहले अगर आप देखो कोई बॉडी मूव कर रहा है यहाँ पे, ठीक है, कोई भी आप एक बॉडी ले लो, इसकी जो इनिशियल, ये मैंने m मास लिया, इसका जो इनिशियल वेलोसिटी था, ठीक है, तो इनिशियल वेलोसिटी इसका u है, ये u velocity से इस साइड मूव कर रहा था, ठीक है, u इसका वेग। इस वेलोसिटी के होने की वजह से यहाँ पे देखो, यहाँ पे अभी जो टाइम था वो जीरो है। थोड़ी देर बाद क्या हुआ, ये जो बॉक्स है, ये बॉक्स पहुंच करके मास m है, ये थोड़ा आगे पहुंच गया इस वेलोसिटी के वजह से, और अभी जब ये आगे पहुंचा तो इसकी जो वेलोसिटी हो गई वो v हो गई, ठीक है, और t जो है वो टाइम, वो t time अब जीरो नहीं रहा, वो t second हो गया है, ठीक है। तो ऐसे केस में इसका वेलोसिटी जो है वो u से बढ़ के v हो गया, u से बढ़ के कितना हो गया, v। हम लोग क्या बोले, rate of change of velocity. तो rate of change of velocity जब आप बोलोगे तो यहाँ पे आप चेंज ऑफ वेलोसिटी निकालोगे तो चेंज ऑफ वेलोसिटी देखो क्या आ गया, चेंज ऑफ वेलोसिटी। तो चेंज ऑफ वेलोसिटी आप देखोगे तो चेंज ऑफ वेलोसिटी आ गया v minus you, right. जब आप टाइम की बात करोगे तो टाइम हम लोगों को कितना लगा, तो टाइम हम लोगों को लगा है t, और इसी को दोनों को रेशियो जब दोनों को डिवाइड कर दोगे तो दोनों को डिवाइड करने पे हम लोगों को क्या मिलता है, तो दोनों को डिवाइड करने पे हम लोगों को मिलता है एक्सेलरेशन, ठीक है, क्या मिलता है, एक्सेलरेशन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, ए एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या होता है भाई, ए एक्सेलरेशन का वैल्यू, तो एक्सेलरेशन का वैल्यू होता है change in velocity, change in velocity by क्या, बाय टाइम, समय, वेग परिवर्तन बटा समय, उसी को क्या कहते हैं, त्वरण, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बराबर, देखो तो v minus u by t, this implies acceleration का वैल्यू क्या आ जाएगा, तो एक्सेलरेशन का वैल्यू आएगा v minus u by t, ठीक है।
सर स्क्रीन नहीं दिख रहा है।
स्क्रीन नहीं आ रहा है, बाकी लोगों को आ रहा है? जस्ट अ मिनट रुको, मैं चेक करता हूँ।
अब आ रहा है।
अभी आया सबको, बताओ।
Yes sir.
बाकी लोग जिनको आया यस कीजिए स्क्रीन पर मोर ऑप्शन में जाके। चलो ठीक है, तो मैं क्या बता, कुछ बोलना चाह रहे हैं अनुज?
सर बोल रहे थे स्क्रीन हल्का पीछे चल रहा है तो यहाँ समझने में दिक्कत हो रहा है।
अभी आ गया,
आप बताते हैं उसके हिसाब से है सर।
चलो ठीक। तो यहाँ पे क्या है ना कि एक्सेलरेशन को हम लोग यहाँ पे वेलोसिटी स्टार्टिंग में इस मास का वेलोसिटी, ये जो आपका है बॉक्स, इसका वेलोसिटी कितना था, वेग कितना था u, बाद में इसका वेग वेलोसिटी कितना हो गया तो v। Time starting में जीरो था, यहाँ से यहाँ पहुंचने के टाइम पे, यहाँ से यहाँ जब पहुंचा ए पोजीशन से बी पोजीशन में, ये मान लो ए पोजीशन, ठीक है, ये है पोजीशन ए, ये है पोजीशन बी। ए से बी पहुंचने में इसको टाइम कितना लगा, तो ए से बी पहुंचने में इसको टाइम कितना लगा, टी का, ठीक है, ये देखो टी। चेंज इन वेलोसिटी यानी वेग में परिवर्तन कितना हुआ, कितना वेलोसिटी चेंज हुआ, तो v minus you हुआ। टाइम कितना लगा, टाइम लगा t। और एक्सेलरेशन क्या होता है, acceleration is known as rate of change of velocity with respect to time, ठीक है। तो एक्सेलरेशन हो गया change in velocity by time, ठीक है। ये हमारा एक फॉर्मूला है, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जो बहुत बार यूज करते हैं हम लोग, तो इसको सब ध्यान रखिएगा, a बराबर v minus u by t। अब इसका हम लोग देखते हैं एस आई यूनिट। अच्छा आप लोग बताओ एस आई यूनिट, एस आई unit आप लोग पढ़ चुके हो, क्या होता है एक्सेलरेशन का एस आई यूनिट, पढ़े हैं ना,
Metre per second.
सोच के बताइए, लिखिए चैट में, लिखिए चैट में लिखिए, आवाज आपका
Sir metre.
आवाज वाइब्रेट कर रहा है आपका, चैट में लिख लिख के बताइए। बाकी लोग, एस आई यूनिट इसका होता है मीट, देखो ऊपर वेलोसिटी है ना, तो वेलोसिटी का होता है मीटर पर सेकेंड, हाँ ठीक है अर्पित, और नीचे होता है सेकेंड, ऊपर मीटर पर सेकेंड और नीचे सेकेंड, तो मीटर पर सेकेंड को सेकेंड से डिवाइड करोगे तो एस आई यूनिट इसका हो जाएगा मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, क्या हो जाएगा S I unit, metre per second square, ठीक है। चलिए अच्छा अब आप लोग बता सकते हो, देखो स्पीड का मैंने चार टाइप बताया, वेलोसिटी का मैंने चार टाइप बताया, एक्सेलरेशन का कितना टाइप होगा बाबू?
सेम तरीके से एक्सेलरेशन कितना होगा आपको बताओ?
चार।
चार टाइप, यस एग्जैक्टली चार टाइप, ठीक है। बट नोट में हम लोग थोड़ा सा चीज एक चीज एक दो चीज और देखते हैं, इसके बाद हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अभी क्या है कि ये एक्सेलरेशन, देखो मेरी बात को यहाँ से ध्यान से समझना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्या ये वेलोसिटी हमेशा बढ़ सकता है या घट भी सकता है? मान लो मैंने पांच मीटर पर सेकंड लिया यहाँ, तो ये इससे हमेशा ज्यादा होगा या घट भी सकता है? बताइए, रिस्पॉन्ड कीजिए, रिस्पॉन्ड कीजिए। रिस्पॉन्ड नहीं करोगे तो समझ में नहीं आएगी चीजें।
सर घट भी सकता है और बढ़ भी सकता है।
यस ओके, बाकी लोग क्या सिर्फ घट सकता है, बढ़ सकता है, या फिर सिर्फ घट सकता है, या फिर दोनों हो सकता है? बाकी लोग बताइए। स्पीड या वेलोसिटी वेग जो है वो आपका बढ़ा सकते हैं या फिर घटा भी सकते हैं हम लोग? रिस्पॉन्ड कीजिए, रिस्पॉन्ड कीजिए। अनुज, अर्पित,
सर घटा सकते हैं।
कमर, हाँ घटा भी सकते हैं, बताइए। बाकी अनुज, कमर, आप लोग बताइए क्या बढ़ सकता है या घट सकता है या सेम रहेगा हमेशा? देखो क्या होता है ना कि ये वेलोसिटी आप खुद देखो कि या तो स्पीड जो है बॉडी का वो बढ़ सकता है या तो घट भी सकता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या है ना कि इसका वेलोसिटी और स्पीड जो भी चीज रहेगा वो हम लोग बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं, ठीक है। आप नहीं मालूम अनुज, आप मुझे एक बात बताओ, आप अभी दौड़ रहे हो पांच मीटर पर सेकंड से, आप रुक सकते हो या नहीं रुक सकते हो, या फास्ट दौड़ सकते हो या नहीं दौड़ सकते हो, बताओ।
दौड़ सकते हैं सर, रुक भी सकते हैं।
हाँ तो फिर कैसे बोल रहे हो नहीं मालूम, तो कैसे बोल रहे हो नहीं मालूम, बताओ। तो वैसे ही इसका स्पीड या तो बढ़ सकता है या तो घट भी सकता है। तो अगर बढ़ के, ध्यान से यहाँ पे समझना, ये अगर मान लो ये अगर पहले पांच मीटर पर सेकंड है, अगर बढ़ा बढ़ा तो सात मीटर पर सेकंड हो जाएगा, और सात मीटर पर सेकंड होगा तो we, we की वैल्यू हो गई सात मीटर पर सेकंड और यू की वैल्यू होगी पांच मीटर पर सेकंड। तो सात माइनस पांच यानी कि seven minus five that will be two metre per second. मैं टाइम लेके चल रहा हूँ कि टाइम हमारे लोग को फाइव सेकंड लगा है, तो टू बाई फाइव हो गया, तो ये तो पॉजिटिव आ रहा है, तो ये पॉजिटिव आ रहा है तो इसको हम लोग पॉजिटिव एक्सेलरेशन बोलते हैं। पॉजिटिव एक्सेलरेशन के केस में वेलोसिटी हमेशा बढ़ता जाता है, या फिर वेलोसिटी बढ़ने के केस में एक्सेलरेशन हमेशा पॉजिटिव होता है।
दूसरा ऐसा भी केस हो सकता है कि पांच मीटर पर सेकेंड है, अगला वेलोसिटी हो जाए तीन मीटर पर सेकेंड। तो तीन मीटर पर सेकेंड होगा, देखो तीन माइनस पांच, तीन माइनस पांच यानी हो गया माइनस दो, और माइनस दो टाइम कितना लगा पांच, तो ये नेगेटिव है। तो ऐसे केस में हम लोग बोलते हैं नेगेटिव एक्सेलरेशन या फिर रिटार्डेशन। ठीक है, ध्यान से समझिएगा, क्या नेगेटिव एक्सेलरेशन या रिटार्डेशन या डी एक्सेलरेशन, क्या बोलेंगे, नेगेटिव एक्सेलरेशन या फिर, और इसी को हम लोग हिंदी में बोलते हैं ऋणात्मक त्वरण। क्या बोलते हैं, ऋणात्मक त्वरण। ठीक है, इसमें क्या होता है कि जो बॉडी का वेलोसिटी वेग होता है वो हमेशा समय के साथ घटता जाता है। और ये केस कहाँ है, आप साइकिल चला रहे हो, साइकिल चला के टाइम आपका क्या हो रहा है, वेलोसिटी आपका कुछ है, आप जैसे ही ब्रेक मारोगे तो ब्रेक मारोगे तो आपका वेलोसिटी कम हो जाएगा, आप रुक जाओगे, तो उस टाइम आपका क्या होता है, नेगेटिव एक्सेलरेशन होता है, रिटार्डेशन होता है। ठीक है, तो यहाँ पे पॉइंट क्या ध्यान में रखना है कि अगर वेलोसिटी बढ़ रहा है तो वो एक्सेलरेशन होगा, अगर वेलोसिटी घट रहा है तो वो नेगेटिव एक्सेलरेशन होगा, यानी कि आपका क्या होगा, रिटार्डेशन होगा। क्या ये कॉन्सेप्ट सबको क्लियर हुआ कि वेलोसिटी बढ़ने के केस में पॉजिटिव एक्सेलरेशन होता है और वेलोसिटी घटने के केस में नेगेटिव एक्सेलरेशन होता है? मोर ऑप्शन में जाइए, मोर ऑप्शन में आपका ग्रीन कलर का बटन होगा, अगर समझ आ गया तो वहां यस करके बताइए। चलो ओके, तो इसी पॉइंट को हम लोग अभी नोट में लिखेंगे। ठीक है, इसी पॉइंट को आइए हम लोग नोट में लिखते हैं क्या बना करके। ठीक है, देखो, if change in velocity, if if change in velocity velocity is negative, then the acceleration is known as retardation. क्या बोलते हैं, रिटार्डेशन यानी ऋणात्मक त्वरण। ठीक है, रिटार्डेशन और नेगेटिव एक्सेलरेशन, या फिर इसी को बोलते हैं हम लोग डी एक्सेलरेशन। ठीक है, ठीक है। Now in case of retardation velocity of body, यहाँ पे ध्यान से रखना बात, दूसरा point, in case of retardation velocity of body goes on decreasing, मतलब ये समय के साथ घटता जाता है। In case of retardation velocity of body goes on decreasing and finally become zero. Finally जाके क्या हो जाता है, जीरो। ठीक है। तीसरा point, in case of positive acceleration, in case of positive acceleration, आप ही लोग बताओ वेलोसिटी इस केस में बढ़ेगा या घटेगा? चलो रिटार्डेशन में तो वेलोसिटी घटता जाता है, इसमें क्या होगा?
बढ़ेगा सर।
बाकी लोग
बढ़ेगा सर।
यस, और बाकी लोगों को क्या लग रहा है, घटेगा क्या?
नहीं सर, नहीं सर, बढ़ेगा।
बढ़ता जाएगा। ठीक है, तो क्या लिखेंगे, in case of positive acceleration velocity of body decreasing की जगह क्या हो जाएगा, increasing. Velocity of body goes on increasing, इसमें कंटिन्यूअसली बढ़ता जाएगा, गोज ऑन इंक्रीजिंग कंटिन्यूअसली, लगातार बॉडी का वेलोसिटी क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। ठीक है। चौथा, आपने देखा कि a equals to v minus u by t, यहीं से हमारा मोशन का फर्स्ट इक्वेशन आता है, याद करो। इसको आप लिख सकते हो, देखो तो v minus u equals to a t, और यहाँ से this implies v is equals to क्या होता है, u plus A T होगा, बताओ, है ना। यही क्या कहलाया था, this is known as first equation of motion, नहीं, this is known as first equation of motion, this is known as first equation of motion, ठीक है। चलिए अब हम लोग फोर टाइप्स पे आते हैं, टाइप्स ऑफ एक्सेलरेशन जो है, ठीक है। तो टाइप्स ऑफ एक्सेलरेशन, पहला टाइप आपका यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। देखिए क्या होता है कि वहां पे देखो, पहले हम लोग वेलोसिटी और स्पीड का टाइप देखते हैं। सबसे पहले स्पीड में जब आए थे तो स्पीड में जब आए तो ऊपर स्पीड की वैल्यू क्या होती है, देखो ऊपर डिस्टेंस था, नीचे टाइम था, तो ऊपर डिस्टेंस नीचे टाइम, तो डिस्टेंस को लिए इक्वल और टाइम को लिए इक्वल, तो हो गया यूनिफॉर्म। अगर दोनों को कर दिए अनइक्वल तो हो गया नॉन यूनिफॉर्म। उसी तरह यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट में अगर डिस्प्लेसमेंट इक्वल और टाइम इक्वल तो हो गया यूनिफॉर्म वेलोसिटी। अगर डिस्प्लेसमेंट हो गया अनइक्वल और टाइम हो गया अनइक्वल, है ना, दोनों अनइक्वल, तो क्या हो गया, तो हो गया हमारा नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी, है ना। उसी तरह अब देखो तो एक्सेलरेशन पे आते हैं, ठीक है। अब क्या किस पे आएंगे, एक्सेलरेशन पे। एक्सेलरेशन में क्या पढ़ा हमने, तो एक्सेलरेशन में हमने पढ़ा कि वेलोसिटी। अब देखो ऊपर चेंज इन वेलोसिटी है और नीचे टाइम है, तो अगर चेंज इन वेलोसिटी इक्वल होगा, इक्वल चेंज इन वेलोसिटी कितना टाइम में, इक्वल टाइम में, ठीक है, तो इक्वल चेंज इन वेलोसिटी कितना टाइम में? इक्वल टाइम में। तो वैसे एक्सेलरेशन को क्या बोलेंगे? Uniform acceleration. अगर चेंज इन वेलोसिटी, जो वेग परिवर्तन का दर है वो बराबर नहीं होगा, अनइक्वल होगा, अनइक्वल हो जाएगा कितना टाइम में? अनइक्वल टाइम में। तो वैसे वेलोसिटी एक्सेलरेशन को क्या बोलेंगे? नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। ठीक है, और बाकी आपका एवरेज एक्सेलरेशन रहा तो एवरेज में टोटल ले लेंगे बाय टोटल टाइम, और इंस्टेंटेनियस किसी इंस्टेंट पे। ठीक है, क्या डेफिनेशन समझ आया सबको? ठीक है, तो आपको क्या करना है, लिखने का ट्राई करना है चारों टाइप, कौन कौन सा, uniform acceleration, non uniform acceleration, average acceleration और इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। ये आपको लिखने का ट्राई करना है। ठीक है, और बाकी मैं नेक्स्ट क्लास में इसका डेफिनेशन और बाकी सारी चीजें कंटिन्यू करूंगी। ठीक है।